हेलो एवरीवन, आज ना ब्रेकफास्ट के टाइम पे रोटियां बच गई थी तो मैंने सोचा लंच में क्या सब्ज़ी वगैरह बनाई जाए। तो मैंने ना एक बढ़िया सी recipe बनाई जो अभी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो इसके लिए ना सबसे पहले तो मैंने जितनी चपाती बची थी वो ले लिया और उसको इस तरीके से मैंने कट किया। वीडियो में आप देख रहे हैं ना, बिल्कुल इसी तरीके से सारी रोटियां हमें कट करनी है। इसके बाद मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे ना शेजवान सॉस लिया है। तो शेजवान सॉस की जगह ना आप यहाँ पर ले सकते हैं टोमेटो सॉस या फिर अपने पसंद की कोई भी चटनी आप ले सकते हैं या फिर अपने पसंद की कोई भी सॉस ले सकते हैं। देखिए इस recipe में ना आप अपने हिसाब से किसी भी तरीके का वेरिएशन कर सकते हैं, चाहे आप सॉसेस को लेके कर लें या फिर सब्जियों को लेकर के कर लें। जैसे कि मैं यहाँ पर अभी चीज़ ऐड कर रही हूँ तो चीज़ की जगह पे आप पनीर भी यहाँ पे ग्रेट करके डाल सकते हैं या फिर आलू भी आप क्रश करके डाल सकते हैं। तो वेरिएशन पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर चीज़ मैंने ऐड कर लिया है। अब एक साइड से ही मैंने चीज़ ऐड किया है जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद मैंने क्या किया ना, मैंने बारीक कट करके लिया है प्याज, टमाटर और हरा धनिया। तो दूसरे साइड से मैं प्याज, टमाटर और हरा धनिया ऐड करूँगी, लेकिन इसकी जगह पर ना आप यहाँ पर गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी ये सारी सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हैं। और जो मैंने चीज़ ग्रेट करके ऐड किया था ना, उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा स्प्रिंकल किया है पिज़्ज़ा सीजनिंग, और जो प्याज टमाटर वाला पार्ट है ना उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर लिया है ताकि सारी चीज़ों का हमें टेस्ट मिलता रहे। और यहाँ पर ना जो मैंने मिक्सचर लिया है उसको मैंने बिल्कुल अच्छे से ना क्रश कर लिया है हाथों से। तो बस यही मिक्सचर मैंने ऐड किया है। यहाँ पर ना आप पापड़ वगैरह भी ऐड कर सकते हो क्रश करके। तो अब ना आप जिस तरीके से वीडियो में देख रहे हैं उसी तरीके से हमें इस चपाती को फोल्ड कर लेना है। तो कैसी लग रही है आपको ये recipe? ये बहुत ही टेस्टी बनती है और जो bachi hui roti होती है ना उसका ये बहुत ही अच्छा यूज़ है और ये बहुत ही फटाफट से भी बन करके रेडी हो जाती है, कोई मेहनत भी नहीं है इसके साथ। तो चलिए अब हम फटाफट से आ जाते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर ना मैंने सैंडविच पैन ले लिया है। यहाँ पर आप सैंडविच पैन की जगह नॉर्मल तवा भी ले सकते हैं या फिर टोस्टर भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ना सैंडविच पैन लिया है और इसमें ना मैंने थोड़ा सा ऑयल स्प्रिंकल किया। आप चाहो तो यहाँ पर ना बटर का भी यूज़ कर सकते हो, वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है इस recipe में। और चपाती को ना मैं बिल्कुल लो फ्लेम में पका रही हूँ, बिल्कुल प्रेस करते हुए, ताकि ये ऊपर से बिल्कुल क्रंची बने, क्योंकि इसके ऊपर वाली लेयर में जब क्रंच आता है ना तब ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और आप जब ये रोटियाँ पकाएंगे ना तो आप ज़रूर से ध्यान देना कि आप इसे लो फ्लेम में और बिल्कुल प्रेस करते हुए ही पकाएं। और यहाँ पर हमारा Leftover chapati ka nashta बोल दीजिए या फिर लंच बोल दीजिए, बन करके रेडी हो गया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करें। Thank you for watching.